नमस्कार मैं हूँ नीलू तो जैसी के आशंका जताई जा रही थी कि इसरेल कब आखिर इरान पर हमला करेगा क्योंकि 25 दिन पहले इरान ने जिस तरह से अपनी मिसाइले दागी थी और इसरेल पर कई मिसाइले गिरी थी उसके बास यही का जा रहा था कि आखिर वो दिन कब आएगा जब इसरेल इसको लेकर पलटवार करेगा तो कल अगर इसरेल के टाइम के अनुसार यानि समय के अनुसार बात की जाए तो रात के ठाई बजे के आसपास हमला जबर्दस तरीके से इरान पर किया गया है कितना नुकसान इसमें इरान को हुआ है, किस तरीके से, किन-किन ठिकानों को उसने निशाना बनाया बाच्चित करने के लिए मैंक मेरे साथ चुड़ गाए है मैंक जिस तरह से कहा ये जा रहा था, बार-बार की जिस तरह से इरान ने हमला किया इस्रेल जबाव नहीं दे रहा है, अब तक उसने चुपी साथ रखी है, बहुत सारी चीज़े बात आ रहे थी, लेकिन आप जिस बड़े हमले की लगातार हम बात कर रहे थे, कि वो हमला कभी भी इस्रेल कर सकता है अपनी तरफ से एरान के उपर, वो हमला हो गया, कहां कहां क किस तरह का नुकसान इरान में? देखे अभी जो रिपोर्ट्स आ रही है अलग-अलग इस तरह से सामने, उसमें बताया जा रहा है कि इरान के करीब 20 ठिकानों पर हमले हुए हैं, ऐसा नियॉयॉक टाइम्स भी कह रहा है, तो अभी जो रिपोर्ट्स है मीडिया में, अब जूसल मीडिया में जिसकी चर्चा आ इंटरनाशनल मीडिया में, उसके मुताबिक एरान के 20 ठिकानों पर यह हमले हुए हैं, और यह हमले जो हैं, वो missile factories जो हैं, वहाँ पे हमले हुए हैं, जो military bases हैं, वहाँ पर हमले हुए हैं, इलम इलाका है, इरान का, खुजिस्तान इलाका है और तेहरान, इसके आस पास अटेक हुए हैं, और ये अटेक जो है, वो कुमैनी इंटरनैशनल एरपोर्ट के पास भी जो अटेक हुए, जैसा कि बाते सामने आ रही हैं, और कुल मिला के जो लेकिन एक गौर करने वाली बात यह है कि इरान का कहना ऐसा है कि इस हमले में कोई खास नुकसान इरान को नहीं हुआ है मैं रिपीट करूँगा एक बार फिर से हाँ इरान की तरफ से आईर जीसी की तरफ से अधिकारिक रूप से बयान आ गया है ये कन्फर्म कर दिया गया है कि इसरेल की तरफ से अटेक हुआ था लेकिन एरान ने ये भी कहा है कि इन हमलों से कोई खास नुकसान नहीं हुआ मतलब आप देखिए कि जो इरान ने हमला किया था जिस तरह का जिस लेवल का इसरेल के ऊपर था ये अभी फौरी तोर पे ये उस तरह का हमला नहीं लग रहा है ऐसा इरान की तरफ से कहा गया है अब देखिए इसमें जो है नीलू हमने अपने कल के वीडियो में ही ये बात ब फाय है था कि हमला होगा और वह हमला हुआ और देखिए एक बात और इस हमले में इसरेit ने ऐस्टीवाइव जे थिस्सुपाइड के इस्टेंव किया है ऐस्थिश्टें जेट्स का इस्तमाल किया है तो Tool quasi शर्चा है कि हमला एक्जाटिक ल बताया जा रहा है और साथ में जो है आवाक्स सिस्टम जो था वो भी था तो यह हमला इरान के उपर हुआ अब देखिए इसमें जो सबसे important बात समझ में निकल के बहार आ रही है कि अभी जो लगता है उसके मुताबिक यह हमला बहुत बड़ा हमला नहीं माना जा सकता यह स्ट्राइक है इसमें कोई दोर आए नहीं है अभी हाला कि initial level पर खबरे हैं अभी दीरे से पता चलेगा कि इरान में इसका कितना नुक्सान हुआ है लेकिन यह हमला nuclear नुक्लियर साइट पर नहीं है यह हमला किसी भी oil refinery पर नहीं है जिसको लेकर सबसे ज्यादा चिंता थी और यह भी कहा जा रहा था कि हो सकता है यह जो हमने कल चर्चा की थी कि अमेरिका की तरफ से यह दबाव था, कि किसी भी तरह से जो है, वो नेकलियर साइट्स जो है, उस पर हमलाना हो, अब सवाल ये है कि अब इरान की तरफ से क्या जवाब आएगा, ये बड़ी बात है, देख़िए इरान की तरफ से इरान के जो military commanders बड़े हैं, उनकी तरफ से जो sources से बयान आ रहा है, इरान ने ये कहा है कि इस हमले का जवाब दिया जाएगा, और करारा जवाब दिया जाएगा, अब देखने की बात ये है, इसको लेके अलग-अलग दो-तीन तरह की चर्चाएं हैं, जैसे international media में इस तरह की बाते हो रहे हैं कि हो सकता है कि इरान जो है वो अभी जल्दबाजी में इसका जवाब ना दे, क्योंकि अमेरिका की तरफ से भी pressure है इस बात को लेके, अमेरिका भी नहीं चाहरा है और शायद रूस भी नहीं चाहरा है कि कोई बड़ा war छिड़ जाए यहाँ पे, अगर इर इरान का इस पे retaliation क्या होगा, इरान कैसे जवाब देगा, यह इसकी नजर पूरी दुनिया पे बनी हुई है, और यह शायद आज रात तक यह बात तस्वीर सामने आए, कि देखिए इरान ने अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर रखी, जैसे हमने पहले भी बताया था, और इस बात है निकल के सामने आए थी, कि एरान की एक हजार से ज़्यादा बैलिस्टिक मिजाइल्स वो लांच पैट्स पे रिडी हैं, बिल्कुल, और मैंक, यहाँ पर एक सवाल यही, कि जिस तरह से IDF ने, आज अपने बयान दिये, उसने हमला किया, उसके बाद उसने बयान भी यही दिया, कि देखें, लगातार इरान की तरफ से, उनकी प्रॉक्सिस की तरफ से, यानि चौतरफा हम पर हमला किया जा रहा था, और ऑक्टूबर से जो हमला शुरू हुआ था, रुखने का नाम नहीं ले रहा था, इसी वज़़े से हमने यह कारवाई की है, तो क्या यह एक तरस यह बताने की कोशिश की है, कि देखें, अगर इरान पर, क्योंकि सब सबाल उटेगी, अब तक इरान पर हमला क्यों नहीं हुआ, तो एक तरस यह बताने की कोशिश है, जिस तरह से आप करें, कोई बड़ा हमला नहीं है, लेकिन इरान भी अगर कुछ करेगा, स पहली बार तो आपने बताई दी है कि जो है वो हमने हमला किया है और जो हमले हो रहे थे इरान का अमने उसका जवाब दिया है IDF की तरफ से यह भी कहा गया है कि इरान के सैन ठिकानों, एर डिफेंस साइड, बैलेस्टिक मिजाल ठिकानों पर यह हमले किये गए हैं एक उक्तूबर और 14 अप्रेल इसराइल पर हमले के लिए इन ही जगों का इस्तमाल किया गया था अमेरिका इसमें पूरे में अब यह देखने वाली बात है कि अमेरिका रूस का क्या पक्ष रहता है अभी जो बात सामने आया है कि एंटिनी बिंकान ने फोन किया है और बात यही कहा जा रहा है कि ठीक हमले से कुछ दिर पहले अमेरिका को बताया गया कि हमला हुने वाले से नाराज वीए जो वहाँ की मीडिया है अमेरिका को ख सकते हैं यह एक बात तय है कि यह इरान पर जो हमला हुआ यह हमला एक controlled attack था मतलब आप देखिए ऐसा नहीं लगता कि इरान ने जो हमले किये थे कहीं भी उस्टो साथ दो सो मिजाइल फायर कर दी थे बैलेस्टिक मिजाइल वो बड़ा हमला था इसमें कोई दो राय नहीं है और वो जो हमले कितने फेल हुए और कितने नहीं हुए वो दरश्ट बता रहे हैं वो मिजाइल गिरने के पूरे जो है वो चीजे सामने थी और कितना हमला हुआ कितना नुकसान हुआ चीजे दीरे-दीरे करके सामने आ गई अब ये जो हमला F-35 जेट से हुआ है इससे कितना नुकसान हुआ है ये अभी एक थोड़ा संधे का मुद्दा है जिसमें पता चलेगा धीरे से इरान की तरफ से बताया जाएगा कि इसमें क्या कोई casualty हुई भी है या नहीं हुई है या क्या हुआ है और बड़ा सवाल ये है कि आखिर इसराइल को इस हमले से इसरेल ने हासिल क्या किया है देखिए बड़ी चीज यह है कि क्या नेतनियाहु के ऊपर एक pressure बना हुआ था एक prestige इशू बना था कभी इरान ने हमला किया तो हमको भी जवाब देना है क्या सिर्फ इसलिए ये हमला चुपने रहने वाला और इरान ने भी अच्छी घासी तयारी कर रखी है तो आने वाले अगले 24 घंटे इस पूरे हमले पे रूस का क्या रुख है अमेरिका का क्या रुख है और इरान खमेनी अब क्या चाते हैं अगर ये बड़ा नुकसान हो रहा है इस इरान को यहाँ पे तो आप यह तैम आनके चलिए स्रेटेजी बनानी इरान चुरू कर देगा पलट वार जपरदस्त होने वाला है और आज की राज जो है वो कुछ भी हो सकता फिर से बिल्कुल देखे हम इसी पर चर्चा कर रहे हैं और जब भी हमने का है कोई बड़ा हमला होगा या क्या है हमने भी इस पर लगातार हम रिसर्च करते हैं बाच्चित करते हैं एक्सपोर्ट से बाच्चित करते हैं और उसके बाद ही हम इस निर्वर पर पहुंचते हैं कि मि झाल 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 झाल